ODI World Cup निश्रित तोरपर क्रिकेट की सबसे बड़ी और प्रेस्टीजियस टॉफी है और एक ऐसा खिताब है जिसको जीतने में बहुत सारी खिलाडी अपने पूरे जीवन का करियर लगा देते हैं लेकिन फिर भी शायद किनी को सफलता मिलती है तो किनी को नहीं मिलती है और ऐ ऐसे में दोस्तों इसी ही लिए आज की इस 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 इसे खिलाडियों के बारे में अलग-अलग देशों से दस ऐसे नामों के बारे में जिनके लिए इस साल का विश्रकप उनका ODI World Cup का आखरी विश्रकप यानि की आखरी टूर्नमेंट हो सकता है शायद इसके बाद वो हमें नेक्स्ट विश्रकप में फिर नहीं नजर आएंगे कौन से ऐसे 10 नाम है दोस्तों और in fact मैं आपको बताओं कि इस सूची में 10 के बाद अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा नाम भी नजर आते हैं तो याद रहें कि आपको खुल मिला के 5 भारतिये नाम इस लिस्ट में नजर पर देखने को मिलते हैं और ऐसे में दोस्तों बिना कोई विलम के चलिए शुरुआत करते हैं मुद्दे की बात करते हैं सबसे पहला नाम निकल कर आता है एक्चुली इस टॉप तीन जो नाम है उनमें तीन के तीन दोस्तों बांगलादेश के प्लेयर्स हैं बहुत सारे सी चुके हैं ODI विश्रकप में और ऐसे में इस साल का विश्रकप निश्यत तोर पर इनका आखरी ही होगा क्योंकि वह यह 36 साल के हो चुके हैं 2006 में ODI डेब्यू किया था खेलते हैं तो responsibility बहुत जादा है इंजरी concern भी इनके साथ जुड़े रहते हैं और याद रहे कि 36 साल के हैं तो ऐसे में next विश्रकप आते आते लगबख 40 साल के हो जाएंगे और बहुत ही कम chance है कि 40 साल तक शाकी बलसन वही fitness maintain रखें और आपको 2027 के भी विश्रकप में नज करें और इसके बाद दोस्तों इस सूची में number 2 पर आते हैं इन्हीं के टीम के जोड़ीदार in fact इनसे काफी similar आंकड़े रखने वाले मुश्फिकुर रहीम जी आँ दोस्तों मुश्फिकुर रहीम की अगर आप age की बात करेंगे तो 36 साल इनकी age 2006 में ही इन्होंने भी लेबास खेलते हैं जब फिनिशर के तौर पर खेलते हैं तो इनका रोल बहुत एहम होता है इस टीम में क्योंकि कई बार ऐसे इनको मैचस फिनिश करने पड़ते हैं कई बार बहुत जादा विक्टे गिरती है तो responsible inning खेलनी पड़ती है बहुत ही tough role है और ऐसे में आप आएंगे मौका देंगे तभी वो तयार होंगे 2027 विश्रकप के लिए और ऐसे में बहुत जादा chances है कि इस साल का विश्रकप इस खिलाडी का आखरी ODI विश्रकप हो सकता है और इसके बाद दोस्तों नंबर 3 पर आते हैं इनी के टीम के एक और भाईया खिलाडी मैं बात क आन के खिलाब जो श्रिंखला बांगलादेश खेल रही थी उसमें इने टीम में भी नहीं पिक किया गया हाला कि बोला गया कि ऐसा नहीं है कि हम इने ड्रॉप कर रहे हैं हम इने आगे आने वाले प्लैंस में रखेंगे लेकिन हाल खिलाल में दोस्तों जो ODI परफॉर्में है वो लगबग 2027 में होगा और तब तक इनकी एज लगबग 41-42 होगी जहां तक इनके लिए फिट रहना और खेल पाना as an all-rounder और वो भी lower down the order बले बास के तोर पर बहुत ही जादा मुश्किल होगा इसलिए मुझे लगता है दोस्तों कि मुहमद मेहमद उल्ला के लिए न नंबर चार पर रखना चाहूंगा मैं A for Australia और इस टीम के लिजेंड तुफानी बलेबास डेविड डानमाइट वार्नर अब जी यहां दोस्तों इनके बारे में मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि सब कुछ डेविड वार्नर ने खुदी कंफर्म कर रखा है जी य चाहता हूं और वहां से अगर मैं खेल पाया सही रहा तो देखेंगे नहीं तो वहीं पर I will try to hung my boots and I will try to take the retirements तो इन्होंने बहुत ही क्लियर ली यहां पर यह चीज़ क्लैरिफाइफाई की है कि भाई साब मैं जो है 2024 विश्रकप के बाद रिटायर हो जाओंगा और आप उ टीम भी बहुत सारे लोगों को मौका दे रही आप देख रहे होंगे कि मार्श यहां पर open करते हैं यहां पर Travis Head को मौका मिल रहा है और टीम आगे आने वाले युवा खिलाडी Josh English बहुत सारे नाम है जिनको groom करेगी तो ऐसे में there are high chances दोस्तों कि इस साल के विश्रकप के बा बाता है Trent Bolt का, Trent Bolt के साथ एक curious case है, एज इनके लिए कोई बड़ा factor नहीं है और यह काफी fit भी रहते हैं उतने injury prone है भी नहीं तो आप कहेंगे तो भाया Trent Bolt को खेलना चाहिए काफी consistently खेलते हैं और गजब की लैमे भी रहते हैं लेकिन दोस्तों Trent Bolt के साथ दिक्कत पता है क्या आपने खुदी release की demand की थी, आप खुद अब T20 format में और tournaments में focus करना चाहते हैं बहुत ही कम chance है कि 2027 के विश्रकप तक के लिए टीम आपको अपने plans में रखे या फिर आपको pick करे और हो सकता है 2023 विश्रकप के बाद ODI format को अगर यह अलविदा Tata Goodbye भी कह दें तो कोई shocking बात नहीं होगी, 33 साल के हैं 2012 में डेब्यू किया था, काफी लंबे मतलब काफी बाद डेब्यू किया लेकिन बात वही है कि उम्र कभी उतना कोई तकाजा नहीं यह खेल सकते हैं, 37 में तो इंसान खेलता ही है, लेकिन मुझे लगता है कि दोस्तों ट्रेंट बोल्ट जिस तरीक की ट्रोफी से जी, आँ मैं बात कर रहा हूँ, 2019 के विश्यकप फाइनल में वो रनर मार्टिन गब्टिल की, अब आप लोगों को याद होगा कि इतनी ही तो दूर थे, बहुत जादे तो विश्यकप की ट्रोफी न्यूजिलैंड की होती, लेकिन 2023 में शायद वो दूरी खत हो सकती है कि ट्रोफी ये जीत जाएं या तो फिर शायद ये कहेंगे कि क्रीज पर तुम्हें पहुच गया पर इसके बाद फिर से क्रीज लूंगा नहीं, क्योंकि 36 साल की उम्र हो चुकी है दोस्तों, मार्टिन गब्टिल की और टीम भी अब भविश्यकी तरफ अपने इ पहर ही रखा है, ये भी T20 क्रिकेट में फोकस ही करना चाहते हैं, तो इस साल के विश्यकप में अगर स्क्वैड में सिलेक्ट होंगे तो ये इनका आखरी विश्यकप होगा और अगर नहीं भी सिलेक्ट हुए तो भी 2023 का ODI World Cup निश्च तोर पर मार्टिन गब्टिल का आख शिकरधावन जी, आँ दोस्तों शिकरधावन का नाम इस सूची में आपको सर्प्राइज नहीं करेगा, देखें 37 साल के उम्र हो चुकी है, ODI डेब्यू किया था 2010 में, चिंता की बात दोस्तों यहां पर ये है कि लास्ट ODI मुकाबला 2022 में खेला था, उसके बास से टीम न नजर आते हैं कि शिकरधावन की, अब ODI स्क्राइड में कोई जगा है नहीं और 2027 के विश्रकप तक यह फिट रहें, तयार रहें, यह फिटीम इने मौका दे, ऐसा होना भी बहुत ही, नामुम्किन सा नजर आता है, तो ऐसे में 2023 का विश्रकप निश्यत तोर पर शिकरध जवन के लिए अगर सेलेक्ट होते हैं, तो आखरी विश्रकप है, अगर नहीं भी सेलेक्ट होते हैं, तो अब इसके बाद यह आपको ODI प्रारूप में भी शायद और या फिर ODI विश्रकप में तो कतई भी नजर नहीं आने वाले, और इसके बाद हम बात करें सूची में क्यों हैं, दोस्तों उसके पीछे का मैं आपको लॉजिक समझाता हूँ, रोहिश्रमा का नाम इसलिए है, क्योंकि दोस्तों हाल फिलाब में पहली बात तो इनकी फॉर्म को लेकर भी थोड़ी से शंस है और अशक बरकरार रहते हैं, और दूसरी बास सबसे इंपोर्टन है ओडियाई विश्रकप के अगर 2023 में वैसा कुछ ये रिपीट करते हैं और अगर इनकी बॉड़ी गवाद देती है, तो निश्रित तोर पर ये आगे कॉंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों जो अभी BCCI के प्लान्स हैं, उनमें तो यही बताया जा रहा है कि 2023 के ओडि करीबन 40 साल की उमर और क्या उतने अपने आपको ये फिट रख पाएंगे, खेल पाएंगे, कहना बहुत ही जादा मुश्किल है, फिर मेरे ख्याल से शायद नामुम्किन ही है, इसलिए रोहिशर्मा के लिए 2023 का विश्रकप मेरी समझ से लगबग 99% उनका आखरी विश्रक लेकिन ODI World Cup की अगर हम बात कर रहे हैं, तो निश्रत तोर पर ये उनका आखरी विश्रकप ही होगा, और उसके बाद दोस्तों नमबर 9 पर इसी सूची में आते हैं, रवी चंदन अश्विन अबार, अश्विन को आप सभी लोगों ने पता है कि 2022 के आइधिंग वो जनवर कर देंगे, क्योंकि 36 साल के हो रखे हैं, और उसके बाद ये कॉंटिन्यू करें, ना करें, ODI format में अगर आपको जगा नहीं मिल रहे हैं, तो कोई खास यादा है, यहां पर बात होती नहीं है, और निश्रत तोर पर दोस्तों, इस साल का विश्रकप इस दिगज test all rounder के लि लेकिन जो है, दोस्तों, मुहमद नाभी पर अगर मैं बात करूं, तो आपको पता है कि भाया, अफगानिस्तान के अल्रेडी एक लीजेंड खिलाडी के तौर पर खेल चुके हैं, और इनकी उमर अल्रेडी 38 साल हो चुकी है, यानि कि नेक्स्ट विश्रकप तक लगबग 42 खेलते हैं, काफी consistent रहे हैं, और in fact अपनी fitness पर भी work किया है कि इतनी age में इतनी अच्छी cricket खेल रहे हैं, लेकिन अब नहीं लगता कि इसके बाद आगे continue करेंगे, और SME इस साल का विश्रकप निश्चित तोर पर इनके लिए आखरी विश्रकप होने वाला है, तो SME दोस् सिर्फ 2-3 नाम नहीं है, बलकि 5 नाम आपको इस सूची में नजर आएंगे, आप बचे हुए जो नाम हैं दोस्तों, मैं आपको बताओ, उनमें से एक है श्रीलंका के एंजलो मैथ्यूस, जिनके लिए definitely चीज़े certain है, उन्होंने already retirement लगबग की करी लीती, फिर वो वापस एक बार खेला, फिर फॉर्म में नहीं आए, फिर टीम ने अब उन्हें ड्रॉप कर दिया है, और ऐसे में इस साल का विश्रकप उनके लिए आखरी ही है, उनकी एज बहुत जादा हो चुकी है, मुहिन अली यहाँ पर अभी हाल प्लाल में तो टेस्ट रिटार्मेंट ले यह हो रहा है, लेकिन उन्हें रिटार्मेंट अनाउंस नहीं की है, लेकिन इस साल के विश्रकप के बाद वो निश्रित तोर पर कर भी सकते हैं, और उसके बाद दोस्तों सेम अपलाइस फॉर टिम साओधी, क्योंकि इनके साथ फिटनेस कंसर्न और क्या टीम अब भविश कैसी है, और कितना जादा वो खुद को एक्स्टेंड करेंगे, क्या 2027 के विश्रकप तक वो खेल सकते हैं, ये एक सबसे बड़ा सवाल रहेगा, निश्र तोर पर आगे आने वाले 2-3 साल तो क्रिकेट खेली ही जा सकती है, और अलग-अलग प्रारूपों में ये खेलेंग के बाद, या फिर आपको लगता है कि विराट अभी आगे कॉंटिन्यू कर सकते है, रोहित का ये लास्ट वर्लिकप है या नहीं, या वो भी 2027 के वर्लिकप में नजर आएंगे, बड़े सारे सवालों के साथ आपको छोड़ कर जा रहा हूं, जो आप मुझे कॉमेंट में